करेंगे जो एक इसके बादे में कभी-कभी आई-टीच में पूछ लिए जाता है तो लेकिन हम इसको डिटेल में डिसकस करेंगे किप्स्क्री एनरजी के साथ और आपका ये मैं आप आप दी सेट के साथ इन सब का में डिसक्रीच में डिसक्रीच करना है तो इस दो फॉरमेट में आपके चैनल टोफिशन लिखी आदे है एक गेड़ेटाजी के पॉरमेट में एक आपके एमफ के एक वगागेशन पर देविग आप लोग रेकिशन पर चुकी है और इसमें जानते हैं कि वही इसी क्या होता है? E0-RT by NF log base E. That is your next equation. जहां यह E, EMF of cell है. E0 आपका स्कटनर्ट EMF of cell है. और R उनिवर्सल गैस कॉंस्टेंट है N, और सभी, क्या हमें, NFA और T आपका उनिवर्सल गैस कॉंस्टेंट है, F आपका पराडे कॉंस्टेंट है, और Q जो है आपका रिक्शन रिश्यो है. तो नननने स्कॉशन से आपको यह तो पता लगा लेते हैं कि вд quantum都是 इस प्र Прав के साथ मोज़ंग करने के साथ कैसे रिज़ करता है, लेकिन इस तरह क्कशन को वैरी करने के साथ कैसे करता है, इसे नौर्भ नेंक का होरता है तो आपका जो है temperature के साथ EMF इस तरीके से vary करता है यह आपकी Gibbs Helmet-Holt equation से पता लगता है तो जो हमने डिसकस करना है वो यह डिसकस करना है कि आपका जो changing EMF with changing temperature at constant pressure यह आपका किस तरीके से vary करता है इसका calibration है यह आपके Gibbs Helmet-Holt equation से हम लोग निकाल देते हैं यह आपका डिल्टा जी temperature के साथ कैसे vary करता है यह हम इस equation से निकाल लेते हैं इसकुछ question के भी discuss करेंगे तो इनके derivation को मतलब ultimately starting Gibbs free energy पही होगी ठीक है Gibbs free energy क्यों इतनी important चीज है तो आपको रिलाइस होता जाएगा तो आज जो है आपको इस फार्मूले का थोड़ा सा आपको इस equation का आपने differentiate किया इस equation का आपने differentiate करा दीजी तो यह डीव होगया और यह जो है इसकी जो वैल्यू है आपने यहां से वैल्यू निकालगर यहां पुट कर दी यह आपका माइनस का डी यू और माइनस का पी डी आगया तो इस एक्सप्रेशन भागी सबकुछ सेर और यह आपके चैनल होगा तो यह आपकी question आप तो यह यह आपका expression के सब्सक्राइब कर दीट के सब्सक्राइब कर दीट के अपने चेंज कर रहा है यह आपका यह डी जी टू ए माइनस एस टू डीटी हो जाएगा आपका और इंदो लोगा आपके डिफरेंस लिए यह equation second और first का तो यह आपका स्टू माइनस सब्सक्राइब और यह डीटी हो जाएगा और एक constant pressure पर यह आपकी equation इस तरीके सब्सक्राइब कर दीटी गाप में देवाइट करती और आपका जो है आप जानतो डेल्टाइब इस गस्टू डेल्टाइस माइनस ती देल्टाइस तो इस वाल्य को आप जो रहे माइनस डेल्टाइस की equation थी में पूट करते हैं देल्टाइस माइनस डेल्टाइस अपॉट टी जीगरस्टू देल्टाइस देल्टाइस एक फॉर्म है तो यह जो question है आप इस question पर वीडियो को pause करें और question को करने की कोशिश करें गिप Salvant Hold equation पर base question है तो इसको आप करने की कोशिश करें ठीक है और इसके बाद इसका solution देखिएगा थोड़ी सी calculation इसमें tough है लेकिन गिप Salvant Hold equation पर बहुत असान-असान question ही बनते है तो आपने G1 की value लिखी, G2 की value लिखी, और T1, T2 की value लिखी और ये equation में इसमें आपने डेटा जी वालियो निकाल ली, उसके बाद 35 दिनकी सल्सेस पर डेटा जी की value यह है टैब देख लिये है और ये gradient यह है और आपने equation लगा ही और डेटा एसकिवालियो निकाल ली ठीक है 3-akat is equal to 1844.174 kilo Jus तो इस एक्सम्पश्चेन में आपका गेर्टरम 높ॉडल्डMother equation का इसे पार्टक डा mama त्यशन अह नहीं है तो आपको जानते पहाते में आएसे ओसपार्ट में amid S इस डीलता हे स्टी दील डील्टा जी वाइक को सट्रेशन और Δेल्टा जी के वाले कितनी है आपकी – nfp इस – nfp को यहां रख दिया हमने ठीक है और यहां दिया ठीक है बागी कॉश्चन है जेटेस तो e is equals to – nfp की डिवाइट कर दी t d minus minus कह एंस जोका डेल्टा e by देल्टा t आपका रिमेंग बचा तो यह जो है आपका जो इसमें आपका यह आगया EMF का इसमें आपका यह आगया EMF का विद टेंपरेचर, टेंपरेचर को विशेट आफ दी EMF ऑफ दी सेल, कि मलदब EMF ऑफ दी सेल जो है temperature के साथ कैसे बदलता है constant pressure या आपकी 100-hour equation आ गई जो practically भी और एथोके सब्सक्राइब यू और विर यह पिस जारेंग है आपका डिल्टा तो लो सब्सक्राइब में gördशेश प्रोड उडर् कि क्वर्ड ईल्टाइब के साम्द्टइ यानि कि जो सेंसे आपको फ्री एनर्जी मिलेगी हो जाना मिलेगी उसका रीजन निहो सकता है कि यादो आपका question है for daniel cell delta e by delta t is equals to 0 n की value 2 है दो electron transfer हो रहे हैं balance chemical equation में delta h is equals to 50,000 hundred calories calculate the mf of the cell cell का mf आपको calculate करना है इस question को आप कोशिश कीजिए वीडियो को ही पाउस करके फिर इसका solution देखिएगा Gibbs-Helman-Hault equation के second part से तो तो टेरियन cell की आपने Gibbs equation लगाई और Gibbs-Helman-Hault equation लगाई इसकी वाज़ी 0 रखी तरही easiest to data is by nf हो जागा कालोरीस को आपने जूर में convert करा एन के वाज़ी 2 रखी फराड एक वाले constant की वाल्यू 965000 रखी और जो है आपका यह में हो जिसल 1.09 बोल्ट आ गया ठीक है यह आपका thermal measurement से भी यह में जो है टेनिसर्ट का